ये देखिए, लग रही है ना टेस्टी और चटपटी, साथ ही हेल्दी भी है। Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ नो ऑयल चटपटी चना चाट की रेसिपी, जो कि टेस्टी तो है ही, साथ ही हेल्दी भी है। और ये बनेगी बिल्कुल मार्केट स्टाइल, बिल्कुल वही टेस्ट, उतनी ही चटपटी, उतनी ही टेस्टी। इसको बनाने में ना ही ज़्यादा मेहनत लगती है, ना ही ज़्यादा सामान की ज़रूरत पड़ती है। जी हाँ, ये बेहद कम चीज़ों से बन जाती है और बहुत ही मज़ेदार स्वाद होता है इसका। साथ ही ये झटपट से बन जाती है और सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएं और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस चटपटी चना चाट को बनाने के लिए यहाँ मैंने डेढ़ कप के करीब काले चने लिए थे। इनको मैंने रात भर के लिए पानी में भिगो दिया था। तो देखिए, ये इस तरह से फूल के तैयार हो गए हैं। इसका हम पानी निकाल लेंगे और प्रेशर कुकर में इसको हम ट्रांसफ़र कर देंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे डेढ़ गिलास के करीब पानी। पानी उतना ही होना चाहिए ये चने डूब जाएं पानी में। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे, आधी टीस्पून के करीब डाल रही हूँ मैं। मिक्स कर देंगे इसे और ढक्कन लगा के इसको तीन सीटी आने तक पका लेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और इसे मैं अच्छे से बॉईल कर लेना है। देखिए, तीन सीटी आ गई है। अब इसका प्रेशर अपने आप ख़त्म होने देना है हमें। कुकर ठंडा हो गया है, अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। चेक करेंगे चने को प्रेस करके। देखिए, इस तरह से मैश हो रहा है, इसका मतलब ये अच्छे से पक गया है। अब एक चलनी की सहायता से इसका पानी ड्रेन कर लेंगे। इस पानी को फेंके नहीं, इसे आप सब्जी वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। इसमें बहुत से न्यूट्रिएंट्स होते हैं। अब चनों को हम मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इस चना चाट को हम बिना ऑयल के बनाएंगे, इसको हमें अब फर्दर नहीं पकाना है। अब इसमें डालेंगे हम एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक कटी हुई, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, मिर्च अपने हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, एक बारीक कटा हुआ टमाटर। बहुत ही हेल्दी होने वाली ये चाट। अब इसमें डालेंगे आधी टीस्पून काला नमक। सफ़ेद नमक हमने पहले यूज़ किया है, काले नमक से इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। आधी टीस्पून chana masala डालेंगे इसको चटपटा और टेंगी बनाने के लिए। एक चौथाई टीस्पून भुना हुआ जीरे का पाउडर डाल देंगे।
मिक्स करेंगे इसे अच्छे से। वैसे तो चना चाट बनाने के बहुत से तरीके होते हैं, बट सबसे आसान, सिंपल और टेस्टी तरीका यही होता है, जो कि कम सामान से भी बना सकते हैं आप घर पर। जो नॉर्मली सामान घर में मिल जाता है उसी से ये बन जाती है। एक बार ज़रूर ट्राई करना इस तरह से बना के। देखने में ये अभी से टेम्पटिंग लग रही है ना। साथ ही हेल्थ कॉन्शियस लोग भी इसको आराम से खा सकते हैं। इसमें और भी वेजिटेबल्स आप ऐड कर सकते हैं, कुकुम्बर वगैरह इसमें डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे इसको चटपटा और खट्टा बनाने के लिए आधे नींबू का रस। बीजे निकाल दिए हैं मैंने इसके। जब तक चाट खट्टी नहीं हो तब तक मज़ा नहीं आता है, तो इसमें अच्छे से नींबू डालें आप। साथ ही डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसको मिक्स कर लेंगे, जिससे नींबू का फ्लेवर पूरी चाट में अच्छे से आ जाए और ये चाट और भी ज़्यादा चटपटी बन जाए। लीजिए, तैयार है बिल्कुल मार्केट जैसी चटपटी, हेल्दी, टेस्टी, बिना ऑयल के चना चाट की रेसिपी। बिल्कुल ही स्ट्रीट स्टाइल बनी है, लग रही है ना एकदम टेम्पटिंग। एंजॉय करें इसे बच्चों और बड़ों के साथ, सभी को बहुत पसंद आएगी ये। जब घर में सामान हो कम और चटपटा खाने का हो मन, तो झटपट से बनाएं इस चाट को। और अगर मेरी रेसिपी थोड़ी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और इसी तरह की और भी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो जल्दी से वीडियो के नीचे इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, उसके बाद इस घंटी को दबाना है। ऐसा करने से जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगी आपके पास तुरंत एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।